दोस्तों नवस्कार मैं सौखी लड़जक ब्लासपूर 36 गर्षी जैसे कि दोस्तों हमने पिछले वीडियो में जाना गारसीनिया कमबोजिया कैपसुल को खाने के सही तरीके के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं जिसका नाम है इस्प्रिलीना यह है क्या इस्प्रिलीन दोस्तों इसको समस्ते हैं इसके फायरतेे यह कहां से आया और यह कैसे इस्प्रिलीना बनता है दोस्तों यह पकाए जाने शयवाल है दोस्तों एक सर्वे की मुताबिक पता चला कि कछवे का 300 साल तक बोला जाता है कछवे 300 साल तक जिन्दा रहता है तो कछवे का 300 साल तक जीवित रहने का सिर्फ और सिफ एक ही कारण है और वह है इस प्रिलिना सैवान आई ये बढ़ते हैं आज के वाइडियो के औ संद्रल्स एमिनो एसीड इसमें केला से 4000 क reconna इसमें पिजाता है दूद से 14 गुंआ कैलसियम पाये जाता है पालक से 9 गुंआ एरन पाये जाताएCH होता हैं उसे Sacred خॉप जो इस प्रकार से बहुत सारे फायदे हैं इसके बावन प्रकार के पोसक तक पाय जाता है इसमें जो है और सही निट्यूसियन मिलता है शरीर में जो केलोरी बनता है अधिक मात्रा में उस केलोरी के बर्न करने में सहायक होती है शरीर में एनरजी बुष्ट करने का काम करती है दो दोस्तो आईए जान लेते हैं इसको जो है किस समय लेना चीए और कितने मात्रा में लेना चीए तो दोस्तो एक केपसूल दिन में खाना खाने के आधा घंटे बाद आपको लेने होते हैं शुबा और साम को और दोस्तो फिर से मैं बोलूंगा इस स्पेसल मेडिकल जिनका चल जारा है वह जरूर जो है अपने डाक्टर की सलाह ले करके जरूर ले बच्चे को दूर रखें बच्चे ना ले इसे तो आज कर यह वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताईएगा फिर से नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं हेल्थ केर के बहुत ही बहुत बहुत और अपने टीम में ज्यादा ज्यादा जरूर सेयर कीजिए ताकि वो जो है फिल्ड में जाने पहले इसको ले ताकि दिन भर अपने अंजर जो है इनर्जी बना कर रख सके और रिजल्ट कर रहा सके दोस्तों फिर सिब मिलते हैं नेक्ट्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थेंक्यू